तो नूरुल हक भाई आप ज़्यादातर फोकस कर देना सप्लाई डिमांड जोन पे और प्रॉपर रूल्स पे, क्योंकि आपकी मिस्टेक इंतहाई ज़्यादा है ना, और बाद में ये आपको बड़ी बड़ी मसाइल आएगा इसी चीज़ से आपको। तो आप सप्लाई डिमांड जोन वाला वीडियो फिर से देख लेना और फिर से आ, कल ड्रा कर देना और अपलोड कर देना, सही है, ताकि आपकी जो मिस्टेक है वो निकल जाए। बाकी ये I D U S D T पे जिसने भी आर्डर ब्लॉक बनाए ना स्पिन सहार, तो ये ब्रो बिल्कुल किसी काम का नहीं है, सही है। ये सप्लाई जोन, तो सप्लाई जोन, ये सप्लाई जोन जब मार्केट इधर से कम से कम पाँच छः कैंडल प्रॉपर नीचे क्लोज कर दे और फिर मार्केट वापस इस सप्लाई जोन पे आ जाए तो फिर आप शॉर्ट कर सकते हो। लेकिन ये बिल्कुल ट्रेंड की भी अपोजिट है ना। और ट्रेंड लाइन जो आपने ड्रा की ना तो ये बेस्ट है, सही है। तो ट्रेंड लाइन के साथ आजकल थोड़ा सा एहतियात कर देना, क्योंकि आजकल आल्ट्स कॉइन जो है वो सारा पंप ले रहा है ना, तो इसी तरीके का ये इसकी ब्रेकडाउन कर देता है। लेकिन ये डिमांड जोन से ये या ये स्ट्रॉन्ग लो से इधर से रिस्पेक्ट मार्केट रिस्पेक्ट लेता है और मार्केट अच्छा खासा पंप आ जाता है ना। तो आजकल ट्रेंड लाइन पे किसी भी कॉइन को शॉर्ट मत कर देना। आपने इधर इसे शॉर्ट कर दिया, स्टॉप लॉस इधर लगाया, मार्केट थोड़ा सा नीचे आ जाता है इसी डिमांड जोन से या इसी डिमांड जोन को रिस्पेक्ट देते और इधर से वापस पंप हो जाता है, आपकी स्टॉप लॉस कट हो जाता है। तो आजकल जो आर्ट्स का सीज़न है ना, तो वो सब पंप ले रहा है, तो शॉर्ट की साइड पे ज़्यादातर मत जाना, क्योंकि मैं दो तीन दिन से मुसलसल ये वॉच कर रहा हूँ ना, तो इसी तरीके का सेटअप बन रही या ट्रेंड लाइन का प्रॉपर ब्रेकडाउन हो जाता है और वापस मार्केट पंप हो जाते हैं और स्टॉप लॉस कट कर देते हैं। तो आजकल ये आर्ट्स कॉइन ज़्यादातर शॉर्ट मत कर देना। और बाकी ये ट्रेंड लाइन में ज़्यादातर ट्रैप भी आ गए ना, तो अगर आप प्राइस एक्शन के हिसाब से trade लिया करो तो प्राइस एक्शन के हिसाब से आपको हर एक टाइम फ्रेम पे सक्सेसफुल trade मिलता है। ये भी सेम मिस्टेक है ना।
तो ये सप्लाई जोन आपने सही मार्क किया, लेकिन ऑलरेडी इधर इसको रिस्पेक्ट मिलाई, तो फिर दोबारा इस पे रेजिस्टेंस की तरह हम लोग ले सकते हैं, लेकिन सप्लाई जोन हम इसको नहीं कह सकते। और बाकी सीन यही है तो ज़्यादातर फिर इसकी लिक्विडिटी स्वेप्ट हो जाता है ना, तो फिर रेंज हाई की हिसाब से trade कर देना। और trend line trend line trend line perfect आप लगा दें। बाकी ये कौन सा कॉइन है ना, इसकी इसी डिमांड जोन पे नज़र रखो, ये वाला नहीं है, ये इंटरनल स्ट्रक्चर की लो है, तो मार्केट अगर नीचे आया तो इसी ऑर्डर ब्लॉक को रिस्पेक्ट नहीं देगा, मार्केट इसी डिमांड जोन पे आएगा, इसकी लिक्विडिटी स्वेप्ट कर देगा और फिर इधर से पंप होगा। तो इस डिमांड जोन पे नज़र रखना, ये वाला नहीं है, इस पे शायद आपकी स्टॉप लॉस कट हो जाए, तो इसी डिमांड जोन पे नज़र रखना। बाकी ये किसने स्क्रीनशॉट लिया है ना, देखो हज़ारों की तादाद में कॉइन्स हैं, हज़ारों की तादाद में पेयर्स हैं फोरेक्स में और crypto में, तो हमेशा क्लियर चीज़ ढूंढो और क्लियर चीज़ पे फिर trade लिया करो ताकि आप लोगों को अच्छा खासा प्रॉफिट दे दे। ये जोन मैंने मार्क कर दिया ना, तो इधर आपको नज़र आ रही मार्केट ने काफ़ी टाइम कंसोलिडेशन किया और उसके बाद मार्केट में एक ज़बरदस्त किस्म की डंप आया। तो मार्केट जब भी इधर आएगा ना, ये तो मार्केट है कुछ भी हंड्रेड परसेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग देख लेना चाहिए, जब मार्केट इधर आ जाएगा तो फिर ये इसी तरीके से गिरेगा। तो हमेशा नहीं है clear supply zone, clear demand zone, clear order block और परफेक्ट चीज़ को ढूंढो और फिर उस पर trade किया करो। तो ये ऐसा नहीं है कि आपने किसी कॉइन को देखा और बस समझा कि इसी पे मैं trade लेता हूँ। हज़ारों की तादाद पे कॉइन्स हैं, तो आप अच्छा से अच्छा कॉइन फाइंड करो और फिर ज़बरदस्त और क्लियर सप्लाई या डिमांड जोन ढूंढो और फिर उसको मार्क करो और फिर उस पर trade लिया करो। फ़िलहाल आप लोग सिर्फ प्रैक्टिस करो, ट्रेडिंग अवॉइड करो, सही है। जी जी ब्रो पूछो।
तो आपको पेयर्स या कॉइन्स ढूंढना मुश्किल है ना। बाकी किसी और का कोई क्वेश्चन है? तो वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, लेकिन उसका भी टाइम नहीं आए ना, तो यही सीन है। हम्म, चलो एक चीज़ मिस हुआ ना, चलो खैर है। तो अभी आप लोगों से मैं कुछ क्वेश्चन करता हूँ, रेडी हो आप? ये बिटकॉइन का चार्ट है, वन आवर टाइम फ्रेम है ना। तो इधर ये मेरे पास क्या ही चीज़ बन गया, ये भी क्या ही चीज़ है इधर, किसी को कुछ समझ आता है कि इधर क्या हुआ हमारे साथ? ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, जी जी ब्रो ज़बरदस्त। किसी और का कोई, किसी और का इसी बारे में क्या ही ख्याल है कि ये हमारे पास क्या हुआ? जी जी ब्रो ज़बरदस्त। किसी और को? जी जी ब्रो ज़बरदस्त। किसी और का? तो ये असल में हमारे पास कुछ भी नहीं बना है। तो अब कोई बोलते हैं ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, तो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर तो बिल्कुल नहीं हुआ, सही है, ये तो सरासर गलत है। दूसरा इधर जो हमारे पास हुआ, तो ये हम as a swing failure pattern या ये विक जो आता है ना, ये सिर्फ लिक्विडिटी के लिए आता है, तो इस पे ना हम लोग ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर इसको कंसिडर कर सकते हैं, ना चेंज ऑफ करेक्टर कंसिडर कर सकते हैं। और ये सिर्फ लिक्विडिटी स्वेप करने के लिए विक ऊपर नीचे लगता है, तो ये कुछ भी नहीं है, सही है। आपने जितना भी आंसर दिया तो सब रॉन्ग था। इसके साथ साथ ये हमारे पास इधर ही ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं हुआ, ये चेंज ऑफ करेक्टर हुआ। ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हमारे पास इधर ही हुआ, ये वाला नहीं है। मार्केट ने अपनी प्रीवियस लो को प्रॉपर उसकी ब्रेकडाउन कर दिया, तो ये हमारे पास हो गया ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। और इसी टाइम जब मार्केट वापस डाउन आया और फिर पंप हुआ, तो मार्केट ने first time change of character किया और अपनी प्रीवियस हाई को उसकी प्रॉपर ब्रेकआउट आपको दे दिया और फिर कैंडल ऊपर प्रॉपर क्लोज कर दिया। तो कैंडल ऊपर प्रॉपर क्लोज होना चाहिए। तो ये विक जो लगता है ना, तो ज़्यादातर ये लिक्विडिटी के लिए लगता है, तो इस पे ज़्यादातर फोकस मत कर देना और ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर या चेंज ऑफ करेक्टर के लिए मत ले लेना। तो इधर हमारे पास असल में चेंज ऑफ करेक्टर हुआ और ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर जो हुआ तो वो इसी जोन पे हुआ। बाकी मार्केट आप देखो, मैंने आप लोगों को प्राइस एक्शन समझाए ना, तो अगर आप लोग ये सप्लाई सप्लाई जोन और डिमांड जोन, सपोर्ट रेजिस्टेंस और मार्केट स्ट्रक्चर, तो इसी चीज़ अगर आप लोग सही तरीके से समझो और सही तरीके से आप लोग फॉलो करो तो आपको पूरा ट्रेडिंग समझ आ जाएगा। ये भी आपको नज़र आ रहा है बिटकॉइन, ये higher high, higher low, higher high, higher low और अभी हायर हाई, हायर लो के लिए भी नहीं नीचे आए, इधर ही से रिजेक्शन लिया ना। तो फॉर एग्जांपल सिंपल मार्केट के स्ट्रक्चर को समझो, जब तक बिटकॉइन का ये लो फॉर एग्जांपल मार्केट इसकी प्रॉपर ब्रेकडाउन कर दे और नीचे आ जाए, इसके नीचे प्रॉपर कैंडल क्लोज कर देना, तो फिर हमारे पास मार्केट क्या ही होगा, उसका चेंज ऑफ करेक्टर हो जाएगा और हमें ऑलरेडी पता चल जाएगा कि बिटकॉइन नीचे आने वाला है। तो इधर से इसकी ब्रेकडाउन हुआ, मार्केट वापस आए, इधर से हम सेल की साइड पे पोजीशन देखेगा, जिधर से हमें एग्जैक्टली एंट्री मिलता है ना, उधर से एंट्री ले लेगा और डाउन की साइड पे फिर मार्केट आएगा। तो यही सीन है। अभी जब तक इसी डिमांड जोन या इसी रेंज लो से ऊपर है तो हम लोग इजीली बाई की साइड पे देख सकते हैं। इधर से आप एंट्री देखो इधर से मार्केट से मुझे किधर से एंट्री मिल रहा है ना। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास डिमांड जोन है, ये वाला, और इसके साथ साथ मार्केट आए, इधर ही टैप कर दिया, तो इधर से आप बाय करो, ये आपकी स्टॉप लॉस और टारगेट ये नेक्स्ट रेंज हाई, इसी तरीके से।
तो इसी तरीके से फॉर एग्ज़ाम्पल आपका क्या ही सीन बन गया, ये आपने इसी तरीके से बाई कर दिया। तो जब आप सही तरीके से डिमांड जोन या सप्लाई जोन मार कर देते हो तो फिर वो आपकी स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस इंतहाई कम हो जाते हैं। लेकिन मार्केट है कुछ भी हंड्रेड परसेंट नहीं है। और बाकी जो ये सप्लाई जोन बनता है, डिमांड जोन बनता है, सपोर्ट बनता है, रेजिस्टेंस बनता है, तो जब ये चीज़ें बनता है तो ये हमेशा इसी चीज़ के लिए बनता है कि तब इसकी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो जाए। तो कभी भी अपने पूरा पोर्टफोलियो इसी चीज़ों पे मत लगा लेना, क्योंकि ये चीज़ें जब बनती है मार्केट में तो वो ब्रेकआउट के लिए बनती है, ब्रेकडाउन के लिए बनती है, ट्रैप करने के लिए बनती है। और हमेशा अगर ये इसी तरीके से तो ये अप ट्रेंड में नहीं जाएगा ना कि हायर हाई बनाएगा, हायर लो बनाएगा और फिर हायर बनाएगा और फिर लो बनाएगा और सिर्फ ऊपर ही जाएगा। तो ये कभी नीचे आएगा कभी ऊपर आ जाएगा ना। तो कभी भी अगर आपको एक डिमांड जोन नज़र आ रहा है या सप्लाई जोन नज़र आ रही है तो हमेशा प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ साथ trade लिया करो, क्योंकि कभी भी इसकी प्रॉपर ब्रेकडाउन हो जाता है, सही है, और मार्केट का जो पूरा करेक्टर है तो वो चेंज हो जाएगा। तो फॉर एग्जांपल क्या इसी ने इधर से मैंने बाई कर दिया और मार्केट स्ट्रेट डाउन आया, मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ, तो ये डिमांड जोन तो किसी काम का नहीं रहा ना, इसका तो प्रॉपर ब्रेकडाउन हुआ। तो अब यही नहीं है कि बस मैं बैठ जाऊँ रोना स्टार्ट कर दूँ कि ये इसी डिमांड जोन को तो रिस्पेक्ट नहीं मिला और मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ। तो ये तो मार्केट है, ये आ, काम आपके साथ हर एक टाइम हो सकता है। तो अगर इसकी प्रॉपर ब्रेकडाउन हुआ और कैंडल नीचे क्लोज हुआ, आपकी स्टॉप लॉस हिट हुआ, आप थोड़ा सा वेट करो, मार्केट थोड़ा सा नीचे आ जाएगा वापस, या इसी को रिटेस्ट करने के लिए ऊपर आएगा। अगर इसी को रिटेस्ट करने के लिए ऊपर नहीं आएगा तो फिर इधर ही आएगा और इधर ही से फिर रिजेक्शन लेगा। तो फिर सिंपल ऐसा सीन कर दो ना, एक मिनट, ये अभी आपको नज़र आ रहा है, इधर ही से ढूंढो का मार्केट किधर से रिजेक्शन ले रहे हैं। फॉर एग्जांपल ये सप्लाई जोन है, मार्केट ने इधर ही से रिजेक्शन लेना है और मुझे अंदाज़ा हुआ कि मार्केट इधर ही से रिजेक्शन लेता है ना, क्योंकि मार्केट का जब चेंज ऑफ करेक्टर हो जाते हैं और मार्केट अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड में शिफ्ट हो जाते हैं तो ऑलरेडी हमें पता चल जाता है कि मार्केट डाउन जाने वाला है। लेकिन फिर एंट्री लेना, आ, ये समझो कि एंट्री हम लोग किधर से ले सकते हैं, एग्जैक्टली एंट्री और छोटा सा स्टॉप लॉस किधर लगा सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल मार्केट इधर आया, इधर से अगेन शॉर्ट कर देना, स्टॉप लॉस इसके ऊपर लगा लेना और टारगेट ये रेंज लो रख देना। तो यही सीन है। तो अगर आपकी इधर कम अज़ कम ये इधर ही से मैं मैंने बाई कर दिया ना, तो ये भी आपको नज़र आ रहे हैं। कम अज़ कम हमारा जो स्टॉप लॉस आते है तो ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी परसेंट या एटी फाइव परसेंट पे आता है। तो इधर ही आप देखो कि फॉर एग्जांपल आपने एक छोटा सा स्टॉप लॉस कट कर दिया मार्केट में, तो फिर तो अगेन दूसरी ट्रेड में आपको उसके डबल प्रॉफिट दे दिया ना। तो यही सीन है, हमेशा नहीं है प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ ट्रेड लिया करो, तो फिर कभी भी ये मार्केट आपको लॉस नहीं दे सकता। सही है, आप दूसरी ट्रेड में आराम से रिकवर कर देगा। लेकिन अगर आप 125 एक्स लेवरेज के साथ इधर इसी डिमांड जोन से बाई करो और आप बोले कि ये तो स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन है और इधर से तो मार्केट रिजेक्शन लेगा, तो अगर आपकी एक स्टॉप लॉस इस तरह से इसी तरीके से हिट हो जाएगा ना, तो आपकी पूरा कॉन्फिडेंस और सब कुछ ज़ीरो हो जाएगा। तो हमेशा प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ साथ ट्रेड लिया करो, क्योंकि ये चीज़ ही बनती इसी वजह से है ना, ताकि इसकी ब्रेकआउट इसकी ब्रेकडाउन हो जाए। बाकी किसी का कोई क्वेश्चन है? अगर किसी को कोई चीज़ समझ नहीं आता या कोई और मसला है तो तकरीबन दो तीन आदमियों ने होमवर्क भी अपलोड किया, बाकी किसी ने भी अपलोड नहीं किया, तो किसी को किसी को कोई मसला या क्या ही वजह है? जी जी ब्रो अब زه تاته explain کوم خو ستا homework چېرته دی؟ ستا خو ما بیخي یو picture هم ونه لیدو ګروپ کې. तो प्रॉपर तरीके से होमवर्क किया करो ताकि ये बेसिक चीज़ है ना ये, ताकि आपको अगर ये समझ नहीं आए तो फिर ये नेक्स्ट एडवांस लेवल आपको क्या ही समझ आ जाएगा। इधर मेरे पास शो नहीं हो रहा। किसी का कोई क्वेश्चन है?
ब्रो आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा। जी जी ब्रो, नहीं इंटरनल पे नहीं बनता, इंटरनल पे नहीं बनेगा। और हर रेंज हाई पे सप्लाई जोन नहीं बनता, हर रेंज लो पे डिमांड जोन नहीं बनता। ये तो मैंने आप लोगों को अगर फर्स्ट लेक्चर अगर आप लोग सुने और उसको समझे सप्लाई डिमांड जोन वाला, तो उस पर मैंने क्लियर आप लोगों को समझाया कि हम लोग वैलिड डिमांड जोन या सप्लाई जोन किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं और कौन सा हमारे पास वैलिड होगा और किस पे हम लोग trade ले सकते हैं। अभी अगर ये अभी आप ले लेना तो ये भी हमारे पास रेंज हाई था ना, लेकिन मार्केट ने तो इसकी स्टॉप लॉस हिट कर दिया और इसकी लिक्विडिटी स्वीप कर दिया। ये भी हमारे पास रेंज हाई था ना, लेकिन इधर से मार्केट एक बार गिरा, दूसरा बार गिरा, क्यों गिरा? तो इसकी ये क्या हुआ ट्रेडिंग व्यू के साथ, तो ये भी आपको नज़र आ रहा है। मैंने आपको हमेशा यही चीज़ समझ समझाया है ना कि ये कुछ रूल्स हैं और उसके हिसाब से हम लोग चलते हैं ना। बाकी अगर आपकी जब एक्सपीरियंस हो जाएगा और आप ज़्यादा प्रैक्टिस कर देगा इसी चीज़ों पे तो फिर आपको पूरा समझ आ जाएगा। लेकिन स्टार्टिंग में मैं आपको अपने एक्सपीरियंस के बेस पे बताता हूँ। तो हमेशा ये हमारे पास सप्लाई जोन था, ये मार्केट ने क्या किया, कंसोलिडेशन कर दिया और उसके बाद मार्केट ज़बरदस्त किस्म के डंप लिया ना। तो ये हमें क्या शो कर देता है कि इधर से सेलर इंटरेस्टेड और वो मार्केट को नीचे लेके जाना चाहता है। लेकिन फिर ये पूरा अगर आप रूल्स के हिसाब से देखें तो ये हमारे पास पूरा सप्लाई जोन है।
तो इधर से तू किस जगह से मार्केट को शॉर्ट कर देगा? अगर इधर से शॉर्ट कर देते तो स्टॉप लॉस कितना बढ़ाता है, इधर से अगर तुमने शॉर्ट कर दिया तो फिर भी स्टॉप लॉस कितना बढ़ाया, तो एग्जैक्ट एंट्री आपको नहीं मिलता। तो आप सिंपल यही चीज़ कर दो। मेरा, मैंने जितना ट्रेडिंग किया और मेरा जितना एक्सपीरियंस है ना, तो फिर पूरे सप्लाई जोन में नहीं है, ये चीज़ ढूंढो, ये इनगल्फ कैंडल ढूंढो, सही है, परफेक्ट ढूंढो ये वाला। ये भी हमारे पास ये भी है ना, और इसके साथ साथ एक ये भी पड़ा है, तो ज़्यादातर नहीं है ये तो खैर एडवांस लेवल की चीज़ें हैं ना, लेकिन फिर भी समझो। ये मैं इसको रिसेट कर देता हूँ, ये आया और इसके साथ साथ फिर ये आया। तो हमेशा जब इसी तरीके से डबल बन जाए ना, तो फिर इनका जो ये इसका और इसका जो जोन सेम आ रहा है ना, तो ये जोन सेम आ रहा है ना, तो फिर हमेशा इसी जोन से एंट्री लिया करो, क्योंकि मार्केट पर एग्जैक्टली इधर से रिजेक्शन लेते हैं और डाउन आता है। तो आपकी अभी आप लोग इसी चीज़ पे अंदाज़ा लगाओ कि इधर से आपकी कितनी स्टॉप लॉस आता है। ये इसी जोन से आपने शॉर्ट कर दिया, इसी जोन से एंट्री लेने की कोशिश करो और इधर से आपने शॉर्ट कर दिया तो स्टॉप लॉस कितना आता है, कम अज़ कम ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी एट परसेंट। तो आपको समझ आ गया। सप्लाई जोन में, सप्लाई जोन और डिमांड जोन सेम दोनों में ये चीज़ ढूंढो को हमारे पास बेरिश इनगल्फ कैंडल किधर पड़ा है। जी जी ब्रो, ब्रो वो मार्केट पे डिपेंड करते हैं। अब ये आपकी स्टॉप लॉस इधर भी आप लगा सकते हो, ये नहीं है इधर भी लगा सकते हो, लेकिन अगर मैं आपको सिग्नल दूंगा या मैं आपको स्टॉप लॉस रिकमेंड करता हूँ तो सिंपल मैं आपको बोलता हूँ कि इसी जोन पे लगा दो, क्योंकि ये मार्केट है ना, अभी तो इधर से एग्जैक्टली मार्केट ने रिजेक्शन लिए और डाउन आए तो हर कोई आपको एक्सप्लेन कर देगा कि इधर ही से मार्केट डाउन आए और आप लोग इधर ही से सेल करो और इसके ऊपर छोटा सा स्टॉप लॉस लगा दो, लेकिन नहीं, क्योंकि ये भी आपको नज़र आ रहा है इधर से मार्केट ने काफ़ी बार रिजेक्शन लिया और मार्केट डाउन आए तो ज़्यादातर लोगों की स्टॉप लॉस इधर पड़ा है, तो मार्केट आपको इसी तरीके का वेक दे सकता है।
तो वो स्टॉप लॉसेज उठाने के लिए तो हमेशा नहीं है इसी के ऊपर स्टॉप लॉस लगाया करो, क्योंकि इसी विक ने नहीं है ये पीछे वाली का भी जितना स्टॉप लॉसेस था तो वो भी उड़ाया था, और अभी करंटली इसी जगह का स्टॉप लॉसेस ये वाला उड़ा देगा तो फिर ये मार्केट पूरा क्लियर हो जाएगा। तो ये मार्केट सिर्फ स्टॉप लॉसेस के पीछे भागता है। तो आपको समझ आ गए? बाकी किसी और का कोई क्वेश्चन? किसी का कोई क्वेश्चन है पूछो ना, क्योंकि कल से फिर हम लोग चार्ट पैटर्न स्टार्ट कर देगा तो फिर हमारे पास चार्ट पैटर्न्स कम अज़ कम दस पंद्रह चार्ट पैटर्न्स है ना, जो जिसकी अहमियत ज़्यादा है और जो ज़्यादातर बनते हैं मार्केट में और जिस पे हम लोग trade लेते हैं। तो फिर वो तकरीबन तीन या चार में एक ही साथ आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगा, तो फिर उसमें क्वेश्चन का टाइम नहीं मिलता ना। तो अभी अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो अभी पूछ लो, क्योंकि काम ज़्यादा है और टाइम कम है। जी जी ब्रो पूछो ना। जी। जी जी ब्रो, बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन। तो असल में सीन ऐसा है, ये बिटकॉइन का सेम चार्ट है ना। अगर आपको ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही तो सिंपल मैं आपको एक इजी चीज़ बता देता हूँ। ये सब चीज़ें मैं वापस रिमूव कर देता हूँ। तो ये मार्केट का पूरा स्ट्रक्चर है ना। तो आप सिंपल फोर आवर टाइम फ्रेम उठा दो और इधर ही देखो कि इधर ये क्या इशू कर देते हैं। तो ये हमारे पास एक्स्ट्रा एक्सटर्नल स्ट्रक्चर है बड़ी टाइम फ्रेम का। ये मार्केट आया, इधर से रिजेक्शन लिया, मार्केट ने क्या किया, एक हाई लगाया, वापस लो के लिए नीचे आया, फिर हाई के लिए ऊपर गया। ये हमारे पास इधर हो गया ब्रेकअप स्ट्रक्चर। इधर मार्केट वापस रिवर्स आया, ये लो था ना, ये पूरा लो था, मार्केट ने इसको रिस्पेक्ट दिया और इसका ब्रेकडाउन नहीं किया, इधर से वापस रिजेक्शन लिया और ऊपर की तरफ जाने लगा। तो ये हमें क्या शो कर देता है, वेट करो मैं मार्केट का थोड़ा सा अंदाज़ा लेता हूँ ना, तो फिर आपको बता देता हूँ। तो ये भी आपको नज़र आ रही, ये फोर आवर का टाइम फ्रेम है। और इधर मार्केट क्या कर रही है, मार्केट एक हाई वापस लो, फिर हाई, इसी प्रीवियस हाई को प्रॉपर ब्रेकआउट दे दिया। मार्केट वापस लो लगाने के लिए जब नीचे आए तो इसी लो को रिस्पेक्ट दिया और इधर से मार्केट ने रिजेक्शन लिया और फिर ऊपर चला गया। तो इधर हमारे पास ये प्रीवियस रेंज हाई है ना, ये वाला, लेकिन मार्केट ने अभी तक इसकी प्रॉपर ब्रेकआउट नहीं दिया है। तो अभी हम वेट करेगा किसी चीज़ का, अगर मार्केट इसकी प्रॉपर ऊपर कैंडल क्लोज कर दे तो फिर हमारे पास ब्रेकअप स्ट्रक्चर हो जाएगा और हम लोग बाई की साइड पे जाएगा। अगर फॉर एग्जांपल ये हमें कोई कंफर्मेशन नहीं देता और मार्केट इधर से नीचे आ जाए ना, तो फिर बड़ी टाइम फ्रेम का जो एक्सटर्नल लो है, तो फिर जब इसी लो का प्रॉपर ब्रेकडाउन हो जाते, इसके नीचे कैंडल क्लोज हो जाते, तो फिर मैं एक्सटर्नल स्ट्रक्चर को बियरिश समझूंगा। अभी करंटली इधर से मार्केट ने रिजेक्शन लिया है, लेकिन हमारे पास एक्सटर्नल स्ट्रक्चर अभी बुलिश है।
तब जब हमारे पास बियरिश होगा कि इसी कैंडल के नीचे प्रॉपर फोर आवर की एक या दो कैंडल क्लोज कर दें। अगर एक कैंडल क्लोज कर दे तो फिर दूसरा कैंडल उसकी लो की प्रॉपर ब्रेकडाउन कर दे तो ये हमारे पास स्ट्रक्चर पूरा चेंज हो जाएगा और हम लोग बियरिश की साइड पे आ जाएगा। लेकिन करंटली अभी मार्केट ने आ, ये एक लो लगाए इसके ऊपर हाई लगाए ना लेकिन इसी हाई का प्रॉपर ब्रेकआउट नहीं दिया। तो अभी आ जाते हैं वन आवर टाइम फ्रेम पे क्योंकि एक्सटर्नल स्ट्रक्चर अभी तक हमारे पास बुलिश है। बाकी अगर मैं आपको बता दूँ ना तो ये अभी आपको नज़र आ रहे हैं ये वाला। अभी हमारे पास एक्सटर्नल स्ट्रक्चर बुलिश है ये इंटरनल स्ट्रक्चर है। ये भी आपको नज़र आ रहा है higher high higher low higher high higher low और अभी हायर हाई। तो फॉर एग्जांपल इसी हाई ने ये प्रीवियस हाई का सिर्फ ब्रेकआउट दे दिया। जो अभी मैंने आपको बोला ना कि अभी तो थोड़ा सा वेट करो तो मैं अपनी trade क्लोज करने वाला था। ये हमारे पास रेंज हाई था, ये रेंज लो था इंटरनल स्ट्रक्चर की, और ये मिड रेंज था। ये एक छोटा सा स्कैल्प trade था। मार्केट आया इसी सिर्फ इसी रेंज हाई का लिक्विडिटी स्वीप कर दिया। ये पूरा रेजिस्टेंस था हमारे पास। एक बार कैंडल गया, दूसरा बार कैंडल गया, लेकिन कैंडल ऊपर क्लोज नहीं किया और बार बार रिजेक्शन लेकर के मार्केट डाउन आ रहा था। तो ये हमें क्या शो कर देता है कि इधर से मार्केट नीचे जाने वाला है ना। तो अगर ये ज़्यादातर नहीं गिरता है ना और आपकी इंतहाई ख़राब किस्मत है तो फिर भी मिड रेंज वाला टीपी आपको 150 परसेंट सक्सेसफुल रहता है। तो इसी बेस पे मैंने इसको शॉर्ट किया और एक्सटर्नल स्ट्रक्चर हमारे पास अभी बुलिश है। तो ये रीज़न था, ये इसको मैंने शॉर्ट कर दिया, ये टी पी वन, ये टी पी टू। तो ये स्कैल्प कंप्लीट हुआ। इधर से अभी मैंने जब आपसे टाइम मांगा ना तो मैं सिंपल इसको टीपी लगा करके मार्केट से बाहर। तो अभी मैं वेट करूँगा। एक्सटर्नल स्ट्रक्चर मेरे पास अभी बुलिश है और इंटरनल स्ट्रक्चर अभी तक बियरिश नहीं है। अगर ये वापस नीचे आ जाए ना और इसी लो के नीचे प्रॉपर कैंडल क्लोज कर दे तो हमारे पास एक इंटरनल स्ट्रक्चर बियरिश हो जाएगा और मार्केट डाउन की साइड पे आने लगेगा। तो इधर से इसके नीचे प्रॉपर कैंडल क्लोज कर देगा तो फिर मैं वेट कर दूंगा, सही है, ताकि मुझे मार्केट एंट्री का मौका दे दे और मैं मार्केट को शॉर्ट करूं और टारगेट सिंपल इसी रेंज लो को कर दूं।
तो फिर मैं इसी रेंज लो पे नज़र रखेगा, अगर इसकी प्रॉपर ब्रेकडाउन हो जाते तो फिर मैं एक्सटर्नल स्ट्रक्चर भी हमारे पास बेरिश हो जाएगा और फिर हमारा टारगेट भी बड़ा हो जाएगा। और अगर इसी लो का ब्रेकडाउन ना हो जाते तो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर हमारे पास क्या है, बुलिश है, तो इधर से फिर मार्केट वापस बाउंस हो सकता है ना। तो यही सीन है। अभी आपको समझ आ गया कि इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है या एक्सटर्नल। जी जी ब्रो। तो नहीं, स्कैल्प नहीं होता, छोटे टाइम फ्रेम पे हम लोगों को अच्छा खासा एंट्री मिलता है। वो ऐसी ना, कभी ये फोर आवर टाइम फ्रेम है, ये फॉर एग्जांपल ये फोर आवर का टाइम फ्रेम है, ये पूरे चीज़ें वापस रिमूव। ये फोर आवर का टाइम फ्रेम है, ऑलरेडी मुझे पता है कि मार्केट इधर बुलिश है और ये higher high higher low higher high higher low और हायर हाई अब ये बनाने के लिए ऊपर आया, लेकिन इसमें एंट्री आपको नज़र आ रही है कि मैं किधर से एंट्री ले लूँ। तो असल में सीन यही है, हमें तब तक एंट्री नहीं मिलता ना जब मार्केट इसके नीचे प्रॉपर कैंडल क्लोज ना कर दे, इसी के कैंडल के नीचे प्रॉपर कैंडल क्लोज ना कर दे, तो फिर हम लोग जब मार्केट वापस इधर ही से आएगा तो फिर इधर से हम सेल कर सकते हैं, तो इतना टाइम नहीं मिलता। बाकी अगर आप वन आवर पे आ जाएं तो इधर आपको पूरा स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है ना। ये क्या कर देते हैं मार्केट अगर इधर से higher high higher low higher high higher low बनाया, अभी मार्केट हायर हाई के लिए ऊपर गया, इसके साथ साथ ये डिमांड जोन है तो इसी पे मैं नज़र रखता हूँ। अगर मार्केट इसको रिस्पेक्ट देते हैं इधर से मैं बाय कर देता हूँ, टारगेट ये रेंज हाई। अगर इसकी प्रॉपर ब्रेकडाउन कर देते हैं तो फिर मैं वेट करता हूँ और इसी का ये प्रॉपर ब्रेकडाउन कर देगा और वापस जैसे रिटेस्ट करने के लिए ऊपर आते इधर से फिर मैं शॉर्ट कर दूँगा। ये मेरा स्टॉप लॉस है और ये मेरा टेक प्रॉफिट है। फिर इधर से हम अंदाज़ा लेते हैं कि मार्केट इसी रेंज लो का ब्रेकडाउन करने वाला या नहीं करने वाला। तो इसी रेंज लो का ब्रेकडाउन कर दिया तो फिर हम लोग जो हैं अपनी ट्रेड होल्ड कर देते और फिर एक्सटर्नल स्ट्रक्चर भी हमारे पास बियरिश हो गया, तो फिर हम लोग सिंपल इसी तरीके से फिर ये वाला टारगेट सेलेक्ट कर देते हैं। तो इंटरनल स्ट्रक्चर पे हमारे पास एक ज़बरदस्त किस्म की एंट्री बनते हैं।
बाकी अभी जो मार्केट डाउन आ रहा है तो आप लोगों को क्या लग रहा है कि इसका क्या ही सीन है? जी जी ब्रो। तो अब ये हमारे पास डिमांड जोन था ना, जो मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया, बुलिश इनगल्फ कैंडल भी था। तो अब इसका स्टॉप लॉस हिट हुआ या नहीं? स्टॉप लॉस हिट हुआ। बाकी किसी को क्या लगता है? तो फॉर एग्जांपल ये तो मेरे पास डिमांड जोन था ना, तो इधर से तो मैं लाजिम बाई कर देगा। तो इधर मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ या नहीं? जी जी ब्रो, किसी और को कुछ लगता है? अभी ला <laughs> अभी लाइव मार्केट है ना, तो अभी समझना बहुत ज़बरदस्त है, क्योंकि अभी मुझे भी पर्सनली यही समझ नहीं आ रहा है कि बिटकॉइन इधर से पंप लेगा या इधर से डंप होगा। नहीं, बाकी किसी और को क्या लगता है? टाइम हमारे पास कम है तो जल्दी जल्दी बोल लेना। तो जो जो मैं आप लोगों को जो चीज़ समझाने की कोशिश करता हूँ ना, तो आप लोग वही चीज़ नहीं समझते, क्योंकि अगर आप लोग देखो ना तो असल में ये रेंज लो है, ये इंटरनल है, ये ये भी मुझे जो मार्केट नज़र आ रहा है ना, तो मार्केट का जो असल डिमांड जोन है तो वो यही है, ये वाला। ये मेरे पास रेंज लो है, जो मेरा स्ट्रेटजी है ना, ये मेरे पास रेंज हाई है, ये वाला, ये रेंज हाई, ये रेंज लो, और इसके साथ साथ ये स्ट्रेटजी तो बाद में मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, इसका कोई इशू नहीं है, लेकिन देख लेना सही है कि क्या ही सीन बनता है। ये मिड रेंज यही सीन बन गया, और असल में जो डिमांड जोन था तो वो यही था। जी जी ब्रो, इसी तरीके का सेटअप बन रहा है। बाकी लाइव मार्केट है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन मेरी स्ट्रेटजी के मुताबिक ऐसा trade सेटअप बन रहा है।
जी जी ब्रो, अगर इसका ऐसा लग गया ना तो हमारे पास प्रॉपर तरीके से जो है ब्रेकडाउन हो जाएगा और फिर हम लोग शॉर्ट की साइड पे जाएगा। इसी डिमांड जोन का ये वाला नहीं है, ये वाला। जी जी ब्रो, प्रॉपर कैंडल नीचे क्लोज होना चाहिए। जिस तरीके से इसी रेंज हाई के ऊपर हुआ है ना, इसी रेंज हाई के ऊपर इधर प्रॉपर कैंडल क्लोज हुआ है, तो ये इसी तरीके से। बाकी ये नहीं है, ये डिमांड जोन था, लेकिन इसको इधर ही रिस्पेक्ट मिला है और इधर से मार्केट में अच्छा खासा पंप आया। और उसकी रीज़न ये है कि ये हमारे पास इंटरनल है, क्योंकि अगर आप देखो तो रेंज लो तो इधर ही से स्टार्ट हुआ है ना। ये फॉर एग्जांपल इधर कंसोलिडेशन और उसके बाद मार्केट में पंप आया, ये तो मार्केट सिर्फ एक पुल बैक के लिए नीचे आया। एक्सटर्नल अगर आप देखो तो ये लो है, ये हाई है और ये इंटरनल बन जाता है, तो अक्सर मार्केट इसकी लिक्विडिटी स्वेप्ट कर देता है। बाकी रिजल्ट आपके सामने है, सही है। बाद में आप चेक कर देना कि क्या ही सीन बनते हैं। अभी <laughs> मैंने भी लाइव मार्केट है, मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा है कि डाउन आ रहा है अप जा रहा है। मेरी स्ट्रेटजी के मुताबिक मुझे नज़र आ रहा है और वही के हिसाब से मैं आपको बोलते हूँ कि यही सीन बनने वाला है। नहीं ब्रो, ये डिमांड जोन पे आया, इधर से मैंने एंट्री प्लेस कर दिया, ये मेरा स्टॉप लॉस है, इधर से मेरा ट्रेड प्लेस है। ये तो अभी रेंज लो बिल्कुल करीब है ना, अगर ये रेंज लो थोड़ा ऊपर था तो फिर हम लोग इसको ले सकता था, लेकिन इधर से वन इस टू वन ये मेरा स्टॉप लॉस है ना, ये मेरा स्टॉप लॉस है, इससे वन इस टू वन ये मेरा फर्स्ट टीपी और ये मेरा सेकंड टीपी, ये मेरा थर्ड टीपी। तो इसी तरीके से वन इस टू वन क्यों? क्योंकि हमेशा कुछ ना कुछ प्रॉफिट बुक करना चाहिए और स्टॉप लॉस एंट्री पॉइंट पे लगा देना चाहिए। तो अभी अभी मुझे वन इस टू वन मिल गए ना, आप देखो वन इस टू वन मिल गए ना, ये वाला, ये तकरीबन ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी परसेंट और इधर वन इस टू वन मुझे मिल गया। तो मैंने आ, कुछ प्रॉफिट बुक कर दिया, स्टॉप लॉस एंट्री पॉइंट पे लगा दिया। तो अभी मेरा जो है ट्रेड बिल्कुल रिस्क फ्री हो गया। इसके साथ साथ ये मेरा टी पी टू, ये मेरा टी पी थ्री, और फिर मैं मार्केट का अंदाज़ा लेगा। अगर मार्केट में अच्छा वॉल्यूम था इसी रेंज हाई वाला फिर रख देना। तो अभी आप लोगों को समझ आ गया।
जी जी ब्रो, क्योंकि ये तो ऐसा मार्केट है ना, अगर अगेन आपको रिवर्स आ गया तो फिर आपकी स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, तो आपसे वो प्रॉफिट भी चला जाएगा और आपकी जो स्टॉप लॉस है वो भी हिट हो जाएगा। तो ट्रेडिंग के साथ साथ कुछ ना कुछ मेहनत भी किया करो। इसका प्रॉफिट दिखाओ या नहीं इसी trade का। अभी इसको मैंने बहुत साइड से trade किया, लेकिन वो एक का प्रॉफिट तो मैंने शो नहीं किया। अभी ये trade तो एक तो है तो उसकी वजह से आपको बोल रहा हूँ। ये ये ऐसा ज़बरदस्त स्ट्रेटजी है ना, कभी जो मैं क्लास स्टार्ट करने वाला था तो उससे कुछ ही टाइम पहले मैंने इधर से शॉर्ट कर दिया। ये मेरा टी पी वन था, ये मेरा टी पी टू था और टी पी थ्री सिंपल यही जोन था, लेकिन मैं इसी रेंज लो पे निकल गया। इसके साथ साथ अभी आप लोगों के सामने सब कुछ, ये मार्केट आया, इधर इसे रिजेक्शन लेना स्टार्ट कर दिया, तो मेरा एंट्री तकरीबन 200 के करीब लगा है। एक्सचेंज वाली नहीं है, जब मार्केट में अच्छा वॉल्यूम होता है तो अक्सर फिर ये एंट्री थोड़ा सा ऊपर या नीचे लेते हैं। तो अभी इधर से मैंने बाई किया, ये मेरा फर्स्ट टीपी, ये मेरा सेकंड टीपी, तो यही सीन है इसका। तो बिटकॉइन पे नहीं है, अगर मैं आपको इसी स्ट्रेटजी की बात करूं तो ये बिटकॉइन पे और ये जो मेजर कॉइन्स हैं, ये टॉप गेनर वाले कॉइन्स के अलावा, तो ये हंड्रेड बाई हंड्रेड देता है। बाकी आप लोग इसी तरीके का सेटअप आप लोगों को नज़र भी आया होगा, सही है। मैं ज़्यादातर इसी तरीके का trade सेटअप शेयर कर देता हूँ। एक डिमांड जोन होता है, एक रेंज लो होता है, एक मिड रेंज होता है, एक रेंज हाई होता है, और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा खासा एक्यूरेसी के साथ साथ ये trade देते हैं। जी जी ब्रो, ज़्यादा निकल जाता है। अभी कम से कम तीन चार आवर्स में दो ही trade निकल गए ना, और अच्छा खासा निकल गया। अगर आप इसी रेंज हाई से इसी रेंज लो तक भी प्रॉफिट देखो ना, तो कम अज़ कम दो परसेंट बिटकॉइन गिरा, और इसके साथ साथ फिर अगर आप ले ले तो दो परसेंट फिर से, तो ये तो एक ही टाइम पे आपके अकाउंट डबल कर देते हैं।
नहीं ब्रो, अभी डिमांड जोन पे आप लगा सकते हो, लेकिन उसके लिए आपकी एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपको अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए। और बाकी रेंज हाई पे तो नहीं बनता ना, क्योंकि अभी ऑलरेडी मुझे यही मालूम है कि ये डिमांड जोन है और स्ट्रांग लो है, मार्केट इधर से रिजेक्शन लेगा, तो अगर इस पे मैं ऑर्डर लगा दूँ तो फिर आ, वो ठीक है। लेकिन इसी रेंज हाई का तो मुझे अंदाज़ा नहीं है कि मार्केट किधर तक विक दे सकते हैं और कब इससे रिजेक्शन लेगा या इसके नीचे कैंडल क्लोज कर देगा या नहीं क्लोज कर देगा। तो फिर इसकी बेस पे फिर मैं क्या कर देता हूँ, फिर मैं लिमिट नहीं लगा देता।